एक बहुत ही महत्वपूर्ण सूचना है। सूचना ये है कि हम अब एक साथ दो डिग्री कोर्स कर सकते हैं। आपको मालूम है कि हम अपने एजुकेशन के दौरान कभी-कभी चाहते थे कि एक साथ दो डिग्री कोर्स कर पाएँ, लेकिन जो education policy थी उसके तहत ऐसा नियम नहीं था। हम एक साथ में दो डिग्री कोर्स नहीं कर सकते थे। लेकिन अब यूजीसी के द्वारा इस बात को अलाउ किया गया है कि आप एक साथ में दो डिग्री कोर्स कर सकते हैं। तो अगर आप अभी एजुकेशन में हैं, आप चाहते हैं कि एक साथ दो डिग्री कोर्स करें, या फिर आप भविष्य में ये चाहते हैं कि दो डिग्री कोर्स आपके लिए इम्पोर्टेंट हो सकते हैं, आपकी जॉब सिक्योरिटी के लिए काम आ सकते हैं, तो अगर आप भविष्य में कोई दो डिग्री कोर्स करना चाहते हैं या फिर आप किसी अपने व्यक्ति को बताना चाहते हैं, गाइड करना चाहते हैं कि कैसे दो कोर्स उसके लिए फ्यूचर में बहुत ही उपयोगी साबित हो सकते हैं, तो ज़रूर जानिए कि क्या नियम है और कैसे आप एक साथ में दो डिग्री कोर्स कर सकते हैं। तो सबसे पहली बात यहाँ पर मैं बता दूँ कि इस वक्त जो यूजीसी के अध्यक्ष हैं एम जगदीश, उन्होंने इस बारे में इसकी जानकारी दी है और इसकी जानकारी के तहत उन्होंने ये बताया है कि अब जो new education policy है उसमें जो घोषणा की गई थी उसके अनुसार छात्र अलग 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 स्किल प्राप्त करें और अलग अलग स्किल प्राप्त कब कर सकते हैं, जब वो अलग अलग डिग्री कर पाएँ या फिर और कोर्स कर पाएँ। तो अब ऐसा अनाउंस किया गया है कि अब इसी सेशन से, यानी जो 2022-23 का सेशन होगा, अब आप एक साथ में दो कोर्स कर सकते हैं। यहाँ पर बताया गया है कि एक साथ फिजिकल मोड में, फिजिकल मोड का मतलब आप रेगुलर जैसे स्टडी करते हैं ना, उस तरह से एक साथ फिजिकल मोड में दो डिग्री कोर्स करने की अनुमति दी जाएगी। इसके तहत एक ही यूनिवर्सिटी से या अलग-अलग यूनिवर्सिटी से कोर्स किया जा सकता है। सिंपल सी बात है, आप मान लीजिए किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं और उसी यूनिवर्सिटी के अंतर्गत चलने वाले दो अलग-अलग डिग्री कोर्स करना चाहते हैं तो आप ऐसे कर सकते हैं, या फिर आप किसी दूसरे यूनिवर्सिटी से संचालित कोई दूसरा कोर्स करना चाहते हैं तो भी आप एक साथ में कर सकते हैं। फाइनल बात यह है कि अब आप एक साथ दो डिग्री कोर्स कर सकते हैं। इसके लिए और भी कुछ बातें बताई गई हैं, जैसे इसमें कहा गया है कि छात्रों द्वारा एक ही समय पर लिए गए दो कोर्स एक स्तर के होने चाहिए। यानी जो कोर्स आप करना चाहते हैं, जो दो लेवल जो करना चाहते हैं वो एक ही लेवल के होने चाहिए दोनों कोर्स। जैसे आप एक साथ में ग्रेजुएशन कर सकते हैं दो तरह से, या दो तरह से पोस्ट ग्रेजुएशन कर सकते हैं, या एक साथ में दो डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं। मतलब ये संभव नहीं है कि आप यूजी भी साथ में करें और साथ में पीजी भी करें, ऐसा नहीं है। अगर आप यूजी साइकोलॉजी से कर रहे हैं तो साथ में हिस्ट्री से कर सकते हैं, है ना। इस तरह से जो एक ही लेवल के कोर्स हैं वो आप एक साथ में कर सकते हैं। और आप अगर दो डिप्लोमा कोर्स करना चाहते हैं तो दो डिप्लोमा कोर्स कर सकते हैं या फिर दो पीजी एक साथ कर सकते हैं। तो इस तरह से आपको ये चीज़ें ध्यान रखनी है। अब यहाँ पर थोड़ा सा ध्यान रखिए कि किस तरीके से फुल टाइम डिग्री कोर्स किए जा सकते हैं, इसके बारे में जानना है। यहाँ पर ये मिस्टेक है, नॉट full time, ये फूल लिखा था मिस्टेक से, यहाँ पे फुल टाइम है, ठीक है। फुल टाइम डिग्री कोर्स तीन तरीके से किए जा सकते हैं। पहला तरीका ये है कि फिजिकल मोड में दोनों कोर्स के लिए पढ़ाई कर सकते हैं, बशर्ते दोनों कोर्स का समय एक दूसरे के आड़े नहीं आए। मतलब ये है कि आप एक यूनिवर्सिटी में जाते हैं और आपने दो कोर्स जो सिलेक्ट किए हैं, एक ही यूनिवर्सिटी तो कर ही सकते हैं, लेकिन वो दोनों कोर्स का जो टाइमिंग है वो एक साथ नहीं होना चाहिए। या फिर ये कहा जाए कि जब ऐसी चीज़ें जारी की जाएंगी तो इनका एक सिस्टम बनाया जाएगा कि आप दो कोर्स अगर जो ले रहे हो उसका टाइम क्लैश नहीं करेगा। तो पहला तरीका ये है कि फिजिकल मोड में दोनों कोर्स के लिए पढ़ाई कर सकते हैं, लेकिन टाइम आड़े नहीं आएगा, मतलब टाइम क्लैश नहीं होगा। दूसरा तरीका ये है कि एक कोर्स को फिजिकल मोड में और दूसरा ऑनलाइन तरीके से कर सकते हैं, ठीक है। मतलब एक है आप यूनिवर्सिटी में रेगुलर फिजिकल मोड से अटेंड कर रहे हैं, जाते हैं, पढ़ते हैं, और दूसरा आपका ऑनलाइन भी हो सकता है। और तीसरा क्या है, तीसरा एक साथ आप ऑनलाइन दो तरह के डिग्री कोर्स कर सकते हैं। तो सिंपल सी बात है, आपको ध्यान रखना है कि आप किसी कॉलेज यूनिवर्सिटी में जाकर फिजिकल मोड में दोनों कोर्स कर सकते हैं पहली कंडीशन में, एक आप फिजिकल मोड में जाकर और दूसरा ऑनलाइन तरीके से कर सकते हैं। और तीसरा तरीका यह है कि आप दोनों कोर्स को ऑनलाइन डिग्री कर सकते हैं, ऑनलाइन तरीके से कर सकते हैं। और इसमें ये भी कहा गया है कि अगर कोई आप ऐसा कोर्स चूज़ करते हैं जहाँ पे सी you set लागू होता है तो वहाँ पर उस एग्ज़ाम को आपको क्वालिफाई करना पड़ेगा, तो ये भी आपसे कहा गया है। तो ये बहुत ही अच्छी चीज़ है, क्योंकि एजुकेशन के दौरान कई बार ऐसा होता है कि हम अपने फ्यूचर को सिक्योर करने के लिए साथ में दो दो चीज़ें करना चाहते हैं। तो कई बार अभी तक लोग हाइड करते थे, एक कोर्स को कर लिया साथ में दूसरा कर लिया, बट दूसरे को हाइड करते थे, बाद में कोई जॉब मिल जाती थी लेकिन जॉब से निकाल दिया जाता था, कई सारे इश्यू होते थे। लेकिन अब ये आपके यूजीसी के नियम के तहत ऐसा रूल बनाया जाएगा, मतलब बना दिया गया है, बस ये अच्छे से लागू होना है कि आप एक साथ में दो डिग्री कोर्स कर सकते हैं जो कि वैलिड हैं, और कैसे कर सकते हैं ये भी आप समझ गए हैं। तो अगर आप भी चाहते हैं कि आपकी स्किल डेवलप हो, आप चाहते हैं कि आप फ्यूचर में सिक्योरिटी के बेस पे अभी से दो तरीके से चीज़ें करना चाहते हैं, तो आप ज़रूर इस तरह से कोर्स को करिए, अपने स्किल को बढ़ाइएगा और अपने आप को ग्रो कीजिए, डेवलप कीजिएगा। So thank you for this information. आप चाहें तो अपने जो आपके खास लोग हैं आप उनको शेयर कर सकते हैं ताकि उनको पता चले कि अब आ, अब वो एक साथ में दो डिग्री कोर्स कर सकते हैं। Thank you for watching this video.